Hello everyone, welcome to success with Rai academy. तीन फरवरी 2023 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम न्यूज ले रहे हैं कि हिडनबर्ग की रिपोर्ट पर संसद में हंगामा मचा और विपक्ष ने संसद को नहीं चलने दिया। हिडनबर्ग रिपोर्ट क्या है, हम पिछले कई दिनों से डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें अदानी ग्रुप के बारे में बताया गया है इस रिपोर्ट में कि जो अदानी ग्रुप है वो कर्ज में डूबा हुआ है और उन्होंने अपने शेयर्स में धांधली की हुई है, यानी उसको बढ़ा चढ़ाकर बेचा है उसको। तो इस रिपोर्ट की वजह से ही अदानी ग्रुप के जितने शेयर हैं वो लगभग 28 प्रतिशत रोज गिर रहे हैं। इसमें जब ये रिपोर्ट नहीं आई थी तब जो गौतम अदानी है वो दुनिया के सात सबसे अमीर व्यक्तियों में शुमार थे, यानी सातवें नंबर पर थे। फिर वो उसके बाद पंद्रहवें नंबर पर आए और उसके बाद अब वो इक्कीसवें नंबर पर आ गए हैं, यानी लगातार तीन दिन से ये कम से कम सात पायदान नीचे जाते जा रहे हैं। इनकी जो नेटवर्थ है वो भी कम होते जा रही है और ये लगभग तिरसठ अरब डॉलर के आसपास आ गए हैं, इसलिए इनकी ये रैंकिंग आई है। सातवें नंबर पर मुकेश अंबानी पहुंच गए हैं, यानी मुकेश अंबानी ने इनको रिप्लेस कर दिया है और भारत के सबसे अमीर व्यक्ति फिर से मुकेश अंबानी बन गए हैं। तो इस रिपोर्ट की वजह से देखिए, जो विपक्ष है वो ये चाहता है कि इस क्या जो ये रिपोर्ट है इस पर निष्पक्ष जांच कराई जाए, अदानी ग्रुप की जांच कराई जाए, सेबी शेयर मार्केट में उसकी निष्पक्ष रूप से जांच करे। तो ये सब कुछ मांगे हैं जो विपक्ष, खासतौर पर जो विपक्ष के नेता हैं मल्लिका अर्जुन खड़गे जो कांग्रेस के अध्यक्ष भी हैं, वो इस मांग को रख रहे हैं और वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द इस रिपोर्ट को पेश किया जाए। अब हिडन हिडनबर्ग के लिए जब अडानी ग्रुप ने बोला कि हम आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे, ये बोला अदानी ग्रुप ने कि आपने ये झूठ बातें फैलाई हैं, तो हिडनबर्ग की तरफ से रिप्लाई आया कि बेशक आप किसी भी कोर्ट में ये केस फाइल कर सकते हैं। उसमें क्या होगा कि आपको अपने कागज दिखाने पड़ेंगे जो आप सार्वजनिक नहीं कर रहे हैं, तो पेपर्स तो आपको कोर्ट में दिखाने ही पड़ेंगे। उसके बाद से गौतम अदानी बिल्कुल बैकफुट पर हैं और आपको पता होगा कि गौतम अदानी यानी कि अदानी इंटरप्राइजेस की तरफ से एफपीओ लॉन्च किया गया था, जिसकी सब्सक्रिप्शन डेट 27 जनवरी से 31 जनवरी रखी गई थी। हालांकि 31 जनवरी आते आते इनका 20,000 करोड़ रुपए का एफपीओ सब्सक्राइब हो गया था, खरीदारों ने खरीद लिया था। एफपीओ क्या होता है कई बार बताया जा चुका है वीडियो में, उसको बार बार दोहराने से समय बर्बाद होगा। आप पुराने वीडियो देख लेंगे, आपको पता चल जाएगा एफपीओ क्या होता है। लेकिन जब ये न्यूज़ आई और एफपीओ भी सब्सक्राइब हो गया, अदानी ग्रुप के जो गौतम अदानी हैं उन्होंने ट्वीट करके बोला कि वो निवेशकों का भला चाहते हैं। अगर मान लीजिए किसी ने एफपीओ सब्सक्राइब किया है लेकिन शेयर का रेट हमेशा लगातार 20 से 28 परसेंट गिर रहा है, तो जाहिर सी बात है इस एफपीओ का भी रेट गिरेगा, जिससे लोगों को नुकसान होगा। तो उन्होंने लोगों के हितों में पूरा एफपीओ कैंसिल कर दिया है और जिन्होंने भी पैसा लगाया हुआ है एफपीओ में वो उन्हें वापस कर दिया जाएगा।
आगे अब इसमें क्या होगा, संसद की कार्रवाई चलेगी नहीं चलेगी, ये न्यूज़ में आता रहेगा और आपको डिस्कस कराते रहेंगे, बताते रहेंगे न्यूज़ के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ है कि वंदे भारत की तर्ज पर वंदे मेट्रो चलवाएगा रेलवे। अब देखिए, स्वदेशी तकनीक जो है वंदे भारत, उस ट्रेन की सफलता के बाद रेलवे अब उसी की तर्ज पर वंदे मेट्रो चलाने की तैयारी में है। प्रारंभ में ये जो प्रोजेक्ट है वो बड़े शहरों में चलाया जाएगा, जो आसपास के 50 से 60 किलोमीटर की दूरी को जोड़ेगा। बाद में मध्यम श्रेणी के शहरों के बीच के आवागमन को सुगम बनाने में भी ये पहल करेगा। यानी कि जो दो बड़े शहर होंगे, जैसे मान लीजिए आप दिल्ली हो गया, दिल्ली से मेरठ, इन इस टाइप के कम दूरी वाले शहरों को भी ये जोड़ेगा। इससे उन यात्रियों को आसानी होगी जो एक शहर से आसपास के गांव कस्बों में रहकर दूसरे शहरों में काम या व्यापार और नौकरी के लिए प्रतिदिन आते जाते हैं। किराया बहुत कम रखा जाएगा ताकि जन सामान्य भी यात्रा कर सकें। रेल मंत्रालय ने चेन्नई स्थित इंटीग्रल कोच फैक्ट्री को डिजाइन का निर्देश दे भी दिया है। रेल मंत्री जो हैं हमारे अश्विनी वैष्णव, उन्होंने आश्वस्त किया है कि अगले वित्त वर्ष से वंदे मेट्रो ट्रेन, ट्रेन भी पटरियों पर दौड़ने लगेगी। रेल मंत्रालय के सूत्रों के अनुसार वंदे मेट्रो 120 से 130 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलेगी। इसके माध्यम से कम दूरी वाली इंटरसिटी ट्रेनों को रिप्लेस कर दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। एक साथ दो सीटों से चुनाव लड़ने पर रोक की मांग खारिज कर दी गई है। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने एक साथ दो सीटों से चुनाव लड़ने पर रोक लगाने की जो मांग वाली याचिका है उसको खारिज कर दिया गया है और इसमें हवाला दिया गया है जनप्रतिनिधित्व कानून की धारा तैंतीस सात, जो यहां पर देखिए लिखा गया है, इसको सही ठहराया गया है। याचिका में कहा गया था कि इसको गैरकानूनी घोषित कर दिया जाए क्योंकि एक जगह एक व्यक्ति दो जगह से चुनाव लड़ता है और अगर दोनों जगह से वो जीत जाता है तो एक जगह को वो ड्रॉप कर देता है, यानी कि वहां से इस्तीफा दे देता है, तो वहां फिर से चुनाव कराने पड़ते हैं। इससे खर्चा होता है, चुनाव आयोग का समय बर्बाद होता है, जनता का भी समय बर्बाद होता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया है और उन्होंने हवाला दिया है कि तैंतीस सात जो धारा है कानून की, तैंतीस सात में जो छूट दी गई है जनप्रतिनिधित्व की, वो सही है और इसमें बदलाव नहीं किया जा सकता है। Chief justice D Y Chandrachud और जस्टिस पी एस नरसिम्हा और जस्टिस जे बी पारडीवाला की तीन सदस्यीय पीठ ने याचिका खारिज करते हुए कहा कि जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन की धारा तैंतीस सात में स्पष्ट तौर पर कुछ भी मनमाना और गलत नहीं दिखाई देता है। ऐसे में इस कानून को रद्द करना संभव नहीं है। कोर्ट ने कहा कि एक साथ दो सीट से चुनाव लड़ने के कई कारण हो सकते हैं। यह तय करना संसद का काम है कि वह राजनीतिक लोकतंत्र में ऐसा विकल्प देना चाहती है या नहीं।
नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है, सहकारी समितियाँ करेंगी गांवों में कॉमन सर्विस सेंटर का संचालन। सहकारिता की मूल इकाई पैक्स जिसे बोलते हैं को प्रमुख दायित्व देकर मजबूत बनाने की अपनी घोषणा को आगे बढ़ाते हुए जो केंद्रीय सहकारिता मंत्री हैं अमित शाह ने गुरुवार को उससे कॉमन सर्विस सेंटर्स के संचालन की जिम्मेदारी सौंप दी है। इससे देश की ग्रामीण आबादी को सीधे लाभ मिलेगा और स्थानीय युवाओं को रोजगार प्राप्त होगा। इन सेंटरों से गाँव के लोगों को सीधा संपर्क स्थापित किया जा सकेगा। इसके लिए सहकारिता मंत्रालय और इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के साथ नाबार्ड और C S C e governance services India limited के बीच समझौता भी हो चुका है। इस मौके पर जो अमित शाह हैं उनके साथ IT मंत्री अश्विनी वैष्णव भी उपस्थित थे। नेक्स्ट न्यूज है कि सरकार ने मार्च 2026 तक बढ़ाई पीएम कुसुम योजना। सरकार ने प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान यानी प्रधानमंत्री कुसुम योजना की अवधि मार्च 2026 तक बढ़ा दी है। वर्ष 2019 में शुरू की गई इस योजना का उद्देश्य वर्ष 2022 तक 30,800 मेगावाट की अतिरिक्त सौर क्षमता प्राप्त करना था। लोकसभा में नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने गुरुवार को लिखित उत्तर में कहा कि कोरोना के कारण पीएम कुसुम के क्रियान्वयन की गति काफी प्रभावित हुई है। वहीं एक अन्य प्रश्न के उत्तर में मंत्री आर के सिंह ने कहा कि देश में उनतालीस पन बिजली परियोजनाओं में से नौ पर काम रुका हुआ है और रुकी हुई परियोजनाओं को फिर से शुरू करने के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज है, हादसे रोकने के लिए ट्रेन सुरक्षा कवच को स्वदेशी तकनीक से विकसित किया गया है। देखिए, ट्रेन दुर्घटनाओं पर नियंत्रण के लिए भी कवच प्रभावी पहल के रूप में सुरक्षा कवच को स्वदेशी तकनीक से डिजाइन और विकसित किया गया है। इसका जो क्षेत्र विस्तार करना है, प्रारंभिक चरण में तीन हजार किलोमीटर में इस कवच को लगाने का काम तेजी से किया जा रहा है। अगले बजट में पाँच हजार किलोमीटर पटरियों को इस कवच से सुरक्षित करने का लक्ष्य है। ग्रीन ग्रोथ की पहल करते हुए रेलवे ने स्वदेशी तकनीक से बनाई जा रही पैंतीस हाइड्रोजन ट्रेन को इसी दिसंबर तक चलाने की तैयारी, तैयारी कर रहा है। भारत गौरव योजना के तहत Ramayan express, Kashi Vishwanath express, Jagannath circuit, Shirdi Sai Baba circuit जैसे लोकप्रिय सर्किट के बाद अब इसे कई अन्य सर्किट पर भी चलाया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज है कि थल सेना के लिए जो नया भवन मिल, बनाने की बात चल रही थी दिल्ली कैंट में, अब उसका रास्ता साफ हो गया है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के हस्तक्षेप के बाद दिल्ली कैंट में जल्द ही नया सेना भवन बनेगा। रक्षा मंत्रालय ने निर्माण स्थल से पाँच पेड़ों को स्थानांतरित और काटने का प्रस्ताव भेजा था। मुख्यमंत्री ने उस प्रस्ताव को स्वीकृति देकर परियोजना का मार्ग प्रशस्त कर दिया है। रक्षा मंत्रालय ने दिल्ली कैंट में थल सेना भवन के निर्माण का प्रस्ताव दिया था। मंत्रालय सेना के लिए अत्याधुनिक सुविधा के रूप में साइट को विकसित करना चाहता है। इसमें कुछ पेड़ साइट के निर्माण में बाधा डाल रहे थे। ऐसे में मंत्रालय ने अपने अधिकारियों के माध्यम से दिल्ली सरकार को पत्र लिखकर साइट को खाली करने के लिए पाँच पेड़ों को दूसरी जगह स्थानांतरित करने और काटने की मंजूरी मांगी थी। पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने यह प्रस्ताव मुख्यमंत्री के समक्ष रखा। भारतीय सेना के लिए आधुनिक बुनियादी ढांचे के महत्व को देखते हुए मुख्यमंत्री ने राष्ट्रहित में पैच की को साफ करने के लिए काम में तेजी लाने के लिए अपनी सहमति दे दी है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है कि गरीबों की छत संवार कर चुनावी जमीन मजबूत करने की भी जुगत है। विकासवाद की राजनीति की नई लकीर खींच रही मोदी सरकार ने बेशक बजट में चुनावी रेवड़ियां नहीं बांटी, लेकिन पार्टी का अंत्योदय का सिद्धांत उसके लिए सफलता का सूत्र जरूर साबित हो रहा है। गरीब कल्याण को सरकार की प्राथमिकता बताते हुए सरकार ने इस बार प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए छाछठ प्रतिशत बजट आवंटन बढ़ाया है। इसमें ग्रामीण क्षेत्र के आवासों के लिए ज्यादा पैसा दिया गया है। रणनीतिक स्पष्ट रणनीति जो है वो स्पष्ट है कि जब भाजपा 2024 में लोकसभा चुनाव के मैदान में होगी तब लगभग तीन करोड़ से अधिक परिवार उसकी गरीब कल्याण की नीति पर संतुष्टि और सहमति की मुहर लगा रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट न्यूज है, हमारे जो राजस्व सचिव हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है कि विकास, राजकोषीय घाटा और सबके फायदे का रखा गया है ध्यान। उन्होंने यहाँ पर जो बजट पेश किया गया है उसकी बड़ाई की है और उन्होंने जो राजस्व सचिव हैं संजय मल्होत्रा, उन्होंने गुरुवार को कहा कि बजट में तीन पहलुओं का विशेष ध्यान रखा गया है। सबसे पहले यह ध्यान रखा गया है कि लोगों को लाभ पहुंचाने व उनकी भलाई के लिए विकास जारी रहना चाहिए। विकास के साथ राजकोषीय घाटे को ध्यान में रखा गया है और अंत में यह कि समाज के सभी वर्गों को इसका लाभ मिले। उन्होंने कहा कि टैक्स में बदलाव का उद्देश्य इसका सरलीकरण और आपस में भरोसेमंद रिश्ते को कायम करना है। औद्योगिक जो संगठन है फिक्की के एक कार्यक्रम में राजस्व सचिव ने कहा कि इस बजट में समाज के सभी वर्गों के लिए कुछ ना कुछ, और उन्होंने कहा कि सरकार ने यह कोशिश की है कि विकास का लाभ सभी तक किसी न किसी रूप में उन्होंने पहुंचाया है, यानी कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पहुंचाया है।
और बजट बजट की ही न्यूज़ें हैं, पहले कभी नहीं चली सब्सिडी पर ऐसी कैंची, यानी कि सब्सिडी में जो कटौती की गई है, भविष्य निर्माण के लिए उद्योग जगत का भी ध्यान रखा गया है, ये सब बातें हैं। अब हम आते हैं इंटरनेशनल पेज पर। इंटरनेशनल पेज पर M Q nine B drone सौदे को जल्द पूरा करने की तैयारी में भारत और अमेरिका। देखिए, अमेरिका और भारत तीन अरब डॉलर से अधिक के 30 M Q nine B Predator armed drone सौदे को जल्द से जल्द पूरा करने की तैयारी में है। दोनों की ओर से इस पर सहमति भी बन गई है और प्रतिबद्धता भी जताई गई है। इन ड्रोनों से मिलने से जो एलएसी पर हिंद महासागर में भारत की निगरानी क्षमता और मजबूत होगी, यानी कि एलएसी की भी निगरानी अच्छी होगी और हिंद प्रशांत क्षेत्र में जो भारत की निगरानी है वो भी मजबूत होगी। अमेरिकी विदेश विभाग के रणनीतिक सैन्य मामलों की सहायक विदेश मंत्री जेसिका लेविस ने बुधवार को संवाददाताओं द्वारा सौदे में देरी को लेकर पूछे गए सवाल पर कहा कि मामला अब भारत के पाले में है। रक्षा जरूरतों को देखते हुए सौदे के तहत तीनों सेनाओं के लिए 10-10 M Q nine B Predator armed drone खरीदे जाने हैं। इस सौदे की घोषणा 2017 में हुई थी और माना जा रहा है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल को की अपने समक्ष जैक सुलिवन समेत शीर्ष अधिकारियों से इस संबंध में महत्वपूर्ण वार्ता हुई है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। अमेरिकी संसदीय समितियों में चार भारतवंशियों को किया गया है शामिल। अमेरिका की राजनीति में लगातार भारतवंशियों का कद बढ़ता जा रहा है। संसद की तीन प्रमुख समितियों में भारतीय मूल के चार सांसदों को जगह दी गई है। संसदीय समितियों में प्रमिला जयपाल, एम बी बेरा, राजा कृष्णमूर्ति और रो खन्ना को शामिल किया गया है। चीन को लेकर बनाई गई समिति में राजा कृष्णमूर्ति को जगह दी गई है, उन्हें सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। यह नवगठित समिति चीन की उन गतिविधियों पर नजर रखेगी जिसमें अमेरिका और विश्व के लिए खतरा पैदा हो सकता है। अमेरिकी प्रतिनिधि सभा में अल्पमत के नेता हकीम जेफ्रॉन्स ने बुधवार को उनकी नियुक्ति की घोषणा को की है और एक अन्य भारतवंशी जो है संसद सांसद रो खन्ना को भी इसी समिति का सदस्य बनाया गया है। चलिए, तो ये आज का यानी 3 फरवरी 2023 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।